लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए इसे बनाने के लिए तेल का ज्यादा इस्तिमाल भी नहीं करना पड़ता और यह हिल्थ को नुकसान भी नहीं पहुंचाता आलू टिकी बर्गर बच्चों को काफी पसंद आता है और इसमें घर पर रखी चीजों की मदद से बड़ी आसानी से बनाया जा सकता है हम आपको लॉक डाउन में घर पर आलू टिकी बर्गर बनाने की रेसिपी बताते हैं आलु टिकी बर्गर बनाने की विधि सबसे पहले उबले आलू को मैश कर लें, अब इस उबले आलू में आलू में नमा कॉर्लाल मिर्च पौडर मिलाएं, अब यस आलू की टिकी का आकार और इसमें ब्रेट्ट ग्रम से मिला ले ताकि इनने शैलो फ्राइ किया जा सके अब 4 टिकी बना कर तवे पर तेल डाल कर शैलो फ्राइ कर लें दूसरी तरफ बन काट कर इसमें अच्छी तरह से बटर लगाएं फिर इसमें टोमेटो सॉस लगाएं टिकी रखें उसके बाद इसके उपर मेलो नीज डाल कर खीरा टमाटर और अलू टिकी बर्गर तयार है और बच